Hey guys, welcome back to my channel Rahul Shroff. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस न्यू एपिसोड में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आपको कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए कि आपका channel terminate ना हो जाए या फिर डिलीट ना हो जाए, सस्पेंड ना हो जाए। क्योंकि मेरा एक channel terminate हो गया है तो पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं आपको आज बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देखो और समझो कि आपको भी ये गलती नहीं करनी है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको अपना मेल दिखाता हूँ कि जब भी आपका अगर channel terminate या डिलीट होता है तो आपको एक मेल रिसीव्ड होती है कंपनी की तरफ से। यहाँ पे मुझे एक मेल रिसीव्ड हुआ जिसमें लिखा है मेरे चैनल का नाम, उसके बाद we would like to inform that we have receive a trademark complaint regarding your YouTube account. यानी कि मुझे एक ट्रेडमार्क कंप्लेंट मिला और मेरे YouTube channel के खिलाफ। After review that we have following content has been remove from your YouTube. यानी कि दोस्तों यहाँ पे मुझे ट्रेडमार्क कंप्लेंट मिला, उसके बाद क्या हुआ कि मेरा ये जो चैनल है इसको YouTube team ने डायरेक्टली डिलीट कर दिया। अब ये ट्रेडमार्क कंप्लेंट बहुत से लोगों पे आ रही है और इसी के वजह से चैनल डिलीट हो रहा है। ठीक है, तो क्या है ये ट्रेडमार्क और क्यों हमारा चैनल डिलीट हो रहा है, तो हम ये समझ लेते हैं। जैसे कि आप देखोगे कि यहाँ पर मैंने एक मेरा ये चैनल का नाम था जो कि है ड्रीम 11 एक्सपर्ट, यानी कि इस चैनल पे मैं ड्रीम 11 की टीम प्रोवाइड कराता था। तो ड्रीम 11 क्या है? ड्रीम 11 एक फैंटेसी एप्लीकेशन है, बहुत बड़ी कंपनी है। तो मैंने किसी और कंपनी के नाम के आगे अपना बस एक एक्सपर्ट लिखा और चैनल क्रिएट कर लिया। तो होता क्या था कि कोई भी लोग अगर सर्च करता था ड्रीम 11 तो उसको मेरा चैनल शो होता था। वो क्यों? क्योंकि ड्रीम 11 के पास कोई अपना चैनल था नहीं, तो उसको मेरा चैनल शो होता था और लगता था कि ये उसका ऑफिशियल चैनल है, जिसके वजह से बहुत से यूजर को गलती हो जाती थी। तो आपको ये मैनिपुलेट नहीं करना है यूजर को, और आपके किसी भी कंपनी के नाम से चैनल क्रिएट नहीं करना है। जैसे कि क्या होता है कि मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने ड्रीम 11 एक्सपर्ट लिख लिया और चैनल क्रिएट कर लिया। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे बात करता हूँ youtube की। अब क्या हुआ कि कुछ लोग करेंगे youtube एक्सट्रीम या फिर youtube पे 1000 व्यू कैसे पाएँ, ऐसा कुछ नाम से चैनल कर लिया, या फिर youtube टेक्निकल। तो अगर आपने youtube का नाम यूज किया तो हो सकता है youtube ही आपका चैनल डिलीट कर दे, बट ऐसा तो बहुत ही कम हो सकता है कि youtube इसलिए चैनल डिलीट करेगी कि आपने उसका नाम यूज किया, तो ये नहीं हो सकता है। बट मान लो कि आपने किसी भी पॉपुलर ऐप, तो मेरे मोबाइल में कुछ ऐप इंस्टॉल है तो मैं उसके लेके आपको एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर एक MPL है, आपने MPL game का नाम सुना होगा, तो मेरे मोबाइल में एक MPL है। अब मानो कि मैं एक चैनल क्रिएट करूँगा MPL expert, MPL game. तो क्या होगा कि जब ये चैनल पॉपुलर हो जाएगा तो MPL का जो ऑनर होगा, कंपनी के मेंबर होंगे, टीम होंगे, वो मेरे चैनल पे ट्रेडमार्क पॉलिसी देंगे। यानी कि मैं किसी भी कंपनी का किसी भी कंपनी के नाम से ये अकाउंट नहीं बना सकता हूँ, ठीक है। मतलब कि आपको जो चैनल क्रिएट करना है वो आपके नाम से होना चाहिए, ना कि किसी और के कंपनी के नाम से। ओके, अब क्या होता है कि जैसे कि टेक्निकल किसी के बाप का नाम नहीं है, तो आप टेक्निकल नाम से अपना चैनल क्रिएट कर लो। अब क्या होगा कि कुछ लोग मान लो यहाँ पे अमेजॉन लिखा हुआ है, तो अब कुछ लोग क्या करेंगे, अमेजॉन म्यूजिक नाम से कोई चैनल क्रिएट करेंगे तो वो चैनल आज न कल डिलीट हो जाएगा। जैसे कि एक टी सीरीज है, कोई अगर गाना गाता है तो अगर कोई बंदा अगर टी सीरीज के नाम से कोई चैनल क्रिएट करेगा, टी सीरीज सॉन्ग्स कुछ भी करके, तो वो चैनल भी डिलीट कर दिया जाएगा youtube के तरफ से। अब मान लो कि कोई कार्टून के वीडियो कोई अपलोड करता है, तो मान लो कि कोई क्या करेगा, कोई पोगो कार्टून नाम से करेगा तो वो भी डिलीट हो जाएगा। मान लो कि कोई मूवी अपलोड करता है, तो अगर वो मान लो कि कोई मूवी का चैनल मुझे याद नहीं आ रहा है, जैसे कि जियो सिनेमा मूवीज़ नाम से कोई अगर चैनल क्रिएट करेगा तो उसको भी टीम डिलीट कर देगी। यानी कि आपको ऐसा नाम यूज नहीं करना है जो किसी और के कंपनी का नाम हो, आपको अपने नाम से ही चैनल क्रिएट करना है। जैसे कि उसके बाद मैंने गलती सुधारी और अपने नाम से चैनल क्रिएट किया, जो कि है राहुल श्रॉफ। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं। अब दोस्तों क्या है कि ट्रेडमार्क पॉलिसी मैं इसलिए अलग से बता रहा हूँ क्योंकि ये जो स्ट्राइक है आंख बंद करके कभी भी आ जाती है। और जैसे कि आपको याद होगा पिछले कुछ टाइम में एक पबजी चल रहा था, अभी भी है बट पबजी अब उतना कम हो गया। तो हो क्या रहा था कि बहुत से लोग पबजी नाम से चैनल क्रिएट करते थे, जैसे कि पबजी गेमर, मान लो कोई आदमी पबजी गेमर के नाम से चैनल क्रिएट कर दिया तो क्या होगा कि पबजी अगर चाहे तो उस पर स्ट्राइक दे सकता है, बट हाँ कंपनी का अगर ऑनर चाहे तो स्ट्राइक दे सकता है। हर मतलब कि अगर ऑनर चाहेगा नहीं तो youtube आपको स्ट्राइक नहीं देगी, बट अगर ऑनर चाहे तो दे सकता है। अब ट्रेडमार्क क्या होता है कि मान लो कि आपका कोई कंपनी है और आपके नाम से किसी और ने कोई चैनल क्रिएट कर लिया, जैसे कि मेरा नाम है प्रेडिक्शन गुरु राहुल। अब क्या हुआ कि मैंने इसको ट्रेडमार्क करवा लिया, ठीक है। तो अगर मैंने इसको ट्रेडमार्क करवा लिया तो कोई अगर अब मेरे नाम से कोई चैनल क्रिएट करेगा तो मैं उसको भी चाहूँ तो स्ट्राइक दे सकता हूँ। जैसे कि ये मनोज दे है, मनोज दे अगर ये बंदा अपने नाम को ट्रेड करवा लेगा, ट्रेडमार्क करवा लेगा, तो इनके नाम का भी अगर कोई चैनल क्रिएट करेगा तो ये चाहेंगे तो उनको स्ट्राइक दे सकते हैं। सो अगर आप देखोगे तो हर कोई ऐसा नाम क्रिएट करता है कि जिसका कोई ट्रेडमार्क ना हो। जैसे कि ये आज तक है, आज तक बहुत बड़ी चैनल है, अगर मैं आज तक न्यूज़ के नाम से चैनल क्रिएट करूंगा तो क्या होगा, मुझे व्यू जो मिलेंगे इनके नाम से मिलेंगे, ठीक है। तो ये चाहेंगे तो मुझे ट्रेडमार्क का कंप्लेंट दे सकते हैं और मेरा चैनल डिलीट हो सकता है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, नहीं तो मेरी तरह आपका भी चैनल डिलीट हो जाएगा। हमेशा जब भी कोई कंटेंट अपलोड करना तो अपना ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करना। और एक और बात, चैनल डिलीट होने का एक और बड़ा रीज़न है कि हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस टाइप के लिंक डालते हैं, तो आपको कोई भी बैटिंग गेमिंग एप्लीकेशन का लिंक जितना हो सके कम डालो, और डालो भी तो जो ट्रस्टेड ऐप हो उसका डालो, नहीं तो आपका चैनल डिलीट हो सकता है। तो I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेशन साबित हुई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बब्बा खैर, लव you all.